लोग सवाचुना दोजार चौबीस की दिश से प्रदेश मुख्याले में स्थापित इस मीडिया सेंटर में आप सब का मैं हिर्दे से स्वागत करता हूँ हम सब जान रहे हैं जैसे प्रदेश अध्यक्सी ने भी बताया है कि लोग तंद्र के महापरवका संखनात पहले ही हो चुका है साथ चर्णों में पुरे देश के अंदर लोग सवागी पांसो तेंतालीस सीटों के लिए चुनाव संपन होना है उनीस अप्रेल को पहले चर्ण के 21 राज्यों के 102 लोग सवाशीटों पर चुनाव संपन हो चुके है और जो रुजहान पुरे देश से मिलना है वारुजहान इस बात की और पुरे देश के दिहान को अकरशित करता है क्याम जन्ता के मन में एक ही भाव है वह उत्तर हो दक्षिन हो पूरब हो पस्यम हो कि फिर एक बार मोधी सरकार प्रधानमंत्री मोधी जी ने तस वर्स में देश के अंदर जिसकी तस्वीर को बदली है आम जन्त की तक्दिर को बदलने के लिए जो एक सकारात्मक पहल किये है उसके प्रती जन्ता का सकारात्मक रुख भारतिय जन्ता पार्टी के पक्स में बिना भेदभाव के समाज के हर तपके का पूरा समर्थन और आसरिवाद भारतिय जन्ता पार्टी को प्राप्त हो रहा है दितिय चर्ण के चुनाव 26 अप्रेल को होने जा रहा है और दितिय चर्ण में 13 राज्यों की 89 सीट्स पे चुनाव होने हैं जिसमें अभी सूरत की एक सीट पर भारती जन्ता पार्टी के प्रत्यासी निर्विरोध भी एक सीट पर अभी हो चुके हैं चुनाव इस बात क्यों ध्याना करसित कर रहा है के संभातों पहला चुनाव देश का होगा 18 लोकसभा का चुनाव है और अब तक के पहला चुनाव होगा जिसके पेयणाम के बारे में पुरा देश आस्वस्त है आस्वस्ति का भा वह इस देश से क्योंकि मोदीजी ने प्रिसले 10 वर्स में देश के अंदर politics of performance पर ध्यान दे करके पुरी जवाब देई के साथ हर एक मोर्चे पर सर्वांगिन विकास के जिन लक्सियों को प्राप्त करने के सामें प्रियास ब्रारम किये हैं आज देश उसका लाप प्राप्त कर रहा है यहाँ हर एक छेत्र में देश्विक मंच पर भारत की प्रतिष्ठा का 140 करोड भारतियों के संबान का मामला हो भारत की सुरक्सा को सुदर्ड करने का हो भारत की आंत्रिक सुरक्सा आतंगबाद नक्सलबाद की समस्या को समाधान के लक्से तक ले जाने का हो या फिर देश के अंदर वर्ड ग्लास इन्फरस्टेक्चर उपलब्द करवाने का हाईवे, रेलवे, मेट्रो, एक्सप्रेस वेज, IIT, IIM, वर्ड ग्लास इन्वेस्टीज, वन डिस्टिक, वन मेडिकल कॉलेज, हर घर नल की योजना, ये सभी कार्य हैं, पुरी देश के अंतर, टिपल आईटी, एन कम भी सिरंखला है इनकी, जो प्रधानमंत्री मोदी जी के नित्रित्व में भारत ने पहली बार गॉर्मेंट, पर्फॉर्मेंस के आधार पर भी कारे कर सकती है, और उस आधार पर जनता जनारदन के बीच में जा सकती है, ये पहली बार देखने को प्राप्त हुआ है, दे या भी ये देश पहली बार देख रहा है 80 करोड गरीबों को 4 वर्ष से लगातार रासन की सुविधा का लाप फिरी में उपलब्द होना 60 करोड लोगों को देश के अंदर 5 लाग रुपे की स्वास्ते पीमा का कबर प्राप्त हो जाना 50 करोड लोगों को जंदन एकाउंट खोल करके सरकार की धंदासी उन सभी लोगों तक सीधे बीविटी की मात्यम से उपलब्द करवाने का कारे हो 12 करोड किसानों को परदान मंत्री किसान सम्मान निधिका लाब हो या फिर 12 करोड घरों में 100 चाले बनाने का काम हो 10 करोड घरों में उच्जला योजना के रुस्वी केस्त के सिलिंडर उप्लब्द करवाने के कारे हो 4 करोड गरीबों के लिए मकान बनाने के कारे हो या 2 करोड गरीबों को एक-एक बिजली के फ्री में कनेक्शन उप्लब्द करवाने के कारे हो पहली बार वास्तों में देखा है लोगों ने कि योजना का लाब बिना भेद भाव के हर तबके को कैसे प्राप्त हो सकता है जो नारा मोदी जिने 2014 में दिया था सब का साथ और सब का विकास का वा जमिनी धरातल पर कैसे हकीकत में बदला है यह भी पुरा देश देख रहा है और हर तबके की मन में इन सभी योजनाओं को लेकर के भारी उत्सा है मैं तो पूर यह है कि जह हम लोग सभाद चुनाओं लड़ रहे हैं तो लोग सभाद चुनाओं के दोरान एक तरफ भारतिय जनता पार्टी ने अपना संकल पत्र जारी किया था संकल पत्र की परति के साथ पिछली वार मैं भी आपके बीच में हापे आया था बारतिय जनता पार्टी ने पहले चंड के मद्दान के पहले अपना संकल पत्र जनता जनारतन के सामने प्रस्तुत कर दिया था कॉंग्रेस ने भी अपना घोशना पत्र जारी किया है इंडी गडवंदन के अलग-अलग दल भी अपने अपने गोशना पत्र जारी किये हैं मित्रों इंडी गडवंदन और खासतोर पर कॉंग्रेस और उनके सयोगी दलों की जो गोशना पत्र हैं गोशना पत्र के विभिन प्रावधानों के खतरना किरादों की तरफ ही ध्याना कर्शित करने के लिए आज हम सब जनता जनारदन का ध्याना कर्शित करना चाहते हैं जनता जनारदन कर्यान और खास तोर पर इन बुद्दों को ले करके एक तराब 1970 के दसक में तदकालिन प्रभानमंत्री स्विमती इंद्रा गांधी जी ने देश को गरीबी हटाओ का नारा दिया था गरीबी नहीं हट पाई क्योंकि इस परकार के कारिकरम नहीं थे उनके उनमें सुत्री बिस सुत्री कारिकरम बनते थे लेकिन भी फाईलों तक कैद होकर के रह जाते थे सासनस्तर पर अगर किसी गरीब के लिए योजना का लाफ भी देने की बात होती थी तो अग कमिशन खोरी की भेंड चड़ जाती थी योजना का लाफ चेहरा देखकर के देने की जो प्रविड़ती कॉंग्रेस ने उस समय प्राप्रदान की थी कमोवेस वही इस्तिती वही इस्तिती हम लोगों को यूपिये सरकार के सामने और बिभद सुरूप में देखने को मिला है आज का जो कॉंग्रेस इंडिगंड भदन से जुड़ेवे सयोगी दलों के जो गोशना पत्र जारी वे हैं उस गोशना पत्र को देखकर के हम कह सकते हैं एक तरफ अपनी गरीब कल्याण करी योश्टाओं को लेकर के प्रधानवंत्री मोती जी ने बिना बेद्वाव के देश के अंदर हर तब्के के लोगों के कल्याण के लिए उनके उत्थान के लिए कारे किया और दस वर्ष में पचीस करोण गरीबों को गरीबी रिखा से उभार करके उन्हें खुसाल जीवन जीने के लिए आगे वढ़ाने में मदद की और दूसरी तरफ कोई भी इस प्रकार के प्रमाण कॉंग्रेस या उसके स्योगीता नहीं दे सकते कि जिन्हों ने देश के अंदर सबाधिक समय तक सासन किया आखिर इतने लंबे समय तक सासन करके 65 वर्षों से एक समय तक देश के अंदर सासन करने के वाब जोद उनका पॉलिटेक्स परफॉर्वेंस पर आधरित क्यों नहीं बन पाया था क्यों इनकी उजनाए पिकेंचूस की थी चेहरा देख करके उजनाओ का लाब देने का कारिक क्यों और खासतर पर अब दादी के देगए नारे को पोते के द्वारा किस प्रकार से तोता रटंत की जारी है कि हम एक जटके में गरी भी हटाएंगे और गरी भी कैसे इटाएंगे इसका अगर आपको उनकी गोष्णा पत्र में देखना हो तो यह खतरना गिरादा भी है और हास्यस्पत भी है वो कह रहे हैं कि हम संपत्ती लोगों की संपत्ती का सर्वे करवाएंगे और संपत्ति सर्वे करके फिर उस संपत्ति को अपनी अमसार फिर उसका बंदर मांट करेंगे यानि पहले देश के संसादनों पर रूट पार्ट याद करिए UPA सरकार के तद्कालीन प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंग जी ने अपने एक अई वाषण में इस बात का उल्ले किया था कि देश के संसादनों पर पहला दिकार मुसल्मानों का है हमारा कहना है देश के अंदर भारती जन्ता पार्टी ने चार जातियों की बात की गरीब हैं, किसान है, युवा है और महिला है इसमें किसी जाती की बात नहीं की है, किसी मत और मजहब की बात नहीं की है जो गरीब है, उसको सासन का हिस्सा मिलना चाहिए युवा है, उसके आचीवी का की विवस्ता होनी चाहिए महला है, उसके स्वावलंबन के लिए कारे किये जाने चाहिए अन्यदाता किसान वह किसी भी जाती मत मचब वर्ग का है उसको सम्मान मिलना चाहिए ये भारती जंता पार्टी जहां इसकी बात करती है वहीं कॉंग्रेस कहां से प्रारम कर रही है वह संपत्ति का सर्वे करवाएगी संपत्य का सर्वे करके फिर उसका बंदर मांट करेगी यानि अपनी पुरानी उस प्रविटी में कहां लेके जा रहे हैं कि पहला अधिकार किसका है और फिर वहीं से उनकी सुरुवात हो रही है इसके लिए वहाँ जातिय जंगर्ना को आधार बना रहे हैं 65 वर्सों तक सासन किये SC, ST, OBC और अन्य जातियों को उन्होंने उनका अधिकार नहीं दिया उससे उन्हें बंचित किया और याद करिए 2004 से 2014 के बीच के कॉंग्रिस के सासनकाल को जब उन्होंने उस समय लक्सित हिंसा विधयक लाने का कुछित प्रियास किया था बौसंकेक समाज की बावनाओं को उचलने के लिए उनकी अभिव्यक्तिकी सुतंतरता को दवाने के लिए एक कुछित प्रियास किया था भारतिय जंता पार्टी के भारी विरोत के कानण वो उस विदयम को पास नहीं कर पाये थे भारत के प्रती इनकी मनसिक्ता क्या है और इसके बाद इन्होंने अनुसूची जाती अनुसूची जन जाती और पिछडी जाती के हकों पर डखेती डाल करके उनके आरक्षण में भी किस प्रकार से गुस्पैट करने का प्रियास किया था इसके लिए रंगनात मिस्रा जस्टिस रंगनात मिस्रा जो पहले CGI थे Chief Justice of India थे बाद में कॉंग्रेस के सांसद्वने उनके अध्यक्सता में जो कमेटी बनाई गए उस कमेटी की सिपारिस कॉंग्रेस की मंसा के अनुप देश के अंदर लागू करने के कुछ सित प्रियास हुए थे जिसमें S.C.S.T. और O.B.C. के आरक्षण के अधिकार को जवरन कुछ वर्ग विसेश को देने के कुछ सित प्रियास इन्होंने उस समय प्रारंब किये थे और फिर सच्चर कमीटी की रिकोर्ट में भी दलितों के अनुसुचि जाती जन जाती के आरक्षण में घुस्पैट करके एक हिस्सा इसको भी मुस्लिम वर्ग को जवरन देने के कुछ सित प्रियास किये गए थे जिसका उस समय भारी विरूद हुआ था यानि कॉंग्रेस की मनसा क्या है कॉंग्रेस की मनसा और इंडिकर बंदन का मनसा है अनुसुचि जाती जन जाती और पिछडी जाती के अभिकारों पर दकैती डालना और इसके लिए वे सरकार में आना चाते हैं इसके लिए जाती जन करना कराना चाते हैं इसके आधार पर समाज को पहले जाती जन करना के अधार पर बौसन के समाज को आपस समाजिक ताने बाने को छिन्ने विन्ने करने का प्रियास करेंगे आपस में विभाजित करेंगे और फिर उसके बाद उनके आरक्षण के अधिकार में जवरन उसका बंदर बांट करने का काम भी इनके द्वारा करने का प्रियास होने जा रहा है और या एक खतरनाक इरादा इनके द्वारा अपने इस गोशना पत्र में इनके द्वारा करने का कुछित प्रियास प्रारंब होगा है हम सब इस बात को जाते हैं कि कॉंग्रेस की मंसा हमेशा सप्ता एनकेन प्रकारियन सप्ता प्राप्त करनी रही है वे देश की कीमत पे सप्ता चाहते है और देश की कीमत पर उन्हें सप्ता चाहिए इसके लिए महलाओं पर ब्रबर अत्याचार करने वाली तालिवानी प्रिवर्टी को भारत के अंदर लागू करना चाहते है यानि ब्यक्तिकत कानून को कॉंग्रेस सत्ता में आने के बाद लागू करने की बात करती है यानि तीन तलाकी को प्रथा से बारती जन्ता पार्टी की मोदी जी के नित्रत्तो की सरकार ने देश की आधियावादी को इसको प्रथा से मुक्त किया उससे सुतंकरता दी कॉंग्रेस उसका समर्थन करती है यानि ब्रक्तिकत कानून देश के अंदर हम कहते हैं दो परदान, दो विधान, दो निसान नहीं चाल सकते इसके लिए उन्निसो त्रेपन में डॉक्टर स्याबा प्रसाथ मुखर जीन ने अपना बल्दान दिया था लेकिन कॉंग्रेस देश के अंदर गट्टिकत कानून लागो कर ये सरिया कानून लागो करना चाती है तालिमानी विद्ध्वन्स का समर्थन करना चाती है और ये जो कॉंग्रेस की मनसा है या इंडी गड़बंदन की मनसा है या आधी आवादी का अपमान तो करती ही है एक खतरनाक इरादे की ओर भी देश का ध्याना करसित करती है ये जो महत्वण जो देश के सुरक्सा से जुड़े वे देश की संपर्भुता से जुड़े वे आधी आवादी की गरिमा से जुड़े वे मैं तो पुण मुद्धे हैं उनमें कॉंग्रेस की मंसा स्पस्ट उजागर होती है कि उनका इरादा देश के प्रती अच्छा नहीं है वे एनकेन प्रकारेन अपने उस पुराने डेने के उसारे फिर से कारे करने का प्रयास कर रहे हैं जिसके कारण 1947 में देश का विवाजन हुआ था जिसके कारण देश लगातार आतंगबाद उक्रबाद और अलगाबाद की चपेत में दाया था जिनके कारण जिनके उस देने के कारण देश के अंदर सबी संस्थाएं प्रस्टाचार के आकंट में डूबी थी एक अभिस्वास का माहोल देश के अंदर खड़ा हो गया था कॉंग्रेस इस देश को फिर से उधर ही ले जाना चाहती है और आज इसलिए जब लोगसवा चुनाओं के हम धितिय चरण के लिए मद्दान की और जाना चाहते हैं तब मैं प्रदेश और देश के मद्दाताओं से पील करना चाहूंगा कि देश यानि जीवन आपका है सुरक्सा आपकी है देश आपका है वोट भी आपका है आपका एक बोट आतंगबाद की तरब भी आतंगबाद के फुराने दौर को लावापस ला सकता है अगर गलत दिशा में गया और आपक का मतलब आतंगबाद को सीमा पारही निप्ताने की जो भारती जनता पार्टी और हमारी मंसा है और जिस पर हम लोगों ने पूरी इमानदारी के साथ काम किया है भारती जनता पार्टी उस अभ्यान के साथ आगे वड़ रही है एक वोट जनता जनार्दन की सुरक्षा के लिए खत्रा पैदा कर सकता अगर गलत ये सामें गया लेकिन भारती जनता पार्टी को प्राप्त होने वाला एक वोट वहाँ उनकी सुरक्षा की पुक्ता विवस्था करता है भारती जनता पार्टी को पढ़ने वाला एक वोट हर अभ्यक्ति के सुरक्षा, सुसासन और संप्रवुता को ध्यान में रख करके भारत को एक विक्सित भारत के रुप में स्थापित करने की मनसा के साथ आत्म निर्वर भारत और विक्सित भारत के रुप में स्थापित क करने कि संकल्पना को आगे वढ़ाता है और आज इसी लिए हम लोग देश और प्रदेश के मद्दाताओं से यही पील करेंगे कि वे कॉंग्रेस और उनके सहयोगी तवलों की विभत्स मन्सा को कुछित मन्सा को कतई सफल्नों होने दें क्योंकि यह न केवल अनुसूची जाती जन जाती पिछड़ी जाती के हकों पर ढकेती डालने का कुछित प्रयास है बलकि आधी आवादी को तालिबानी सिकंजे में ढकेलने के भी कुछित मन्सा के साथ यह लोग कारे करके देश के अंदर तालिबानी विध्धन्स को अमंति करने आतंगबाद को अपनी राजनितिक स्वार्त के लिए डेस के अंदर हावि करने और डेस के संसादनों पर जो डॉक्टर मन मोहन सिंग जी के बत्त ब्राह है उस बत्त थे के इसन रूप यह जो भलोग दैस के अंदर देस चे संसादनों पर एक वर्ग विसेश को हावी करने की पुछित मंसा के साथ कॉंग्रेस कारे करना चाहती है जिसको हर मद्दाता को जिसके प्रतिस परक और साउधान रहे करके किसी भी प्रकार के उस दुस प्रविड़ती को नहीं पनपने देना चाहिए जो समाज में 22 सिता पैदा करे रास की भी प्रविड़ती को आगे नहीं बढ़ने देना चाहिए और इसके लिए मद्दाताओं में दॉप्तरक 2014, 2017, 2019 और 2022 में प्रदानमंत्री मोदी जी के कारियों को लेकर उनके पॉलिटिक्स और प्रफॉर्मेंस को लेकर अब तक जो अपना आस्तरी बात दिया है यही आस् प्रफिवाद जन्ता जनारदन का मोदी जी के पृति और भारती जन्ता पार्टी के प्रत्यासिएं के पृति बना रहेगा यह में पुरा विच्वास है और कॉंग्रेस को उसके घोचना पत्र और उसके मन्सा के रुप पूरी तरह कॉंग्रेस और इंडी कड़बंदन को खारिज करने का कार्य भी तेश का मताता करेगा अब इसमें कोई संते नहीं है धन्यवाजे